तो चेन्नई टीम के चैंपियन खिलाड़ी DEEPAK CHAHAR ने मैदान पर वापसी कर लिया है, जहां पर उन्होंने एक इंस्टाग्राम पे अपनी एक वीडियो शेयर करा है जहां पे वो पांच महीने बाद मैदान पर उतरे हैं। गेंद को थामी है इस खिलाड़ी ने और दोबारा गेंदबाजी करने लग गया है। तो इस खिलाड़ी की अगर हम बात करें DEEPAK CHAHAR, इसका जो पिछला कुछ टाइम ऐसा कुछ खास रहा नहीं, लगातार इंजरीज के साथ इसको जूझना पड़ा। पहले ये वेस्ट इंडीज के टूर में सिलेक्ट हुए थे, जहां पर उनको बीच टूर में इनके इंजरी हुई थी, हैमस्ट्रिंग हुई थी। उसके बाद आईपीएल में चौदह करोड़ जैसी मोटी रकम में चेन्नई ने अपनी टीम में इनको वापस शामिल किया था, लेकिन चोट के कारण, बैक स्पैज्म के कारण ये इन्होंने पूरी जो टूर्नामेंट है वो मिस किया था। उसके बाद लगातार इंजरीज होने के बाद एनसीए में रिहैब करने गए। एनसीए में रिहैब खत्म करके पांच महीने बाद इस खिलाड़ी ने गेंद को थामी और जब ये गेंदबाजी करना है किसी क्लब cricket के लिए तो कहीं से लगा नहीं कि ये खिलाड़ी पांच महीने तक cricket से दूर था, ये खिलाड़ी अब भी लय में था। इस खिलाड़ी की सबसे खास बात यह है कि गेंद के साथ साथ ये टीम के लिए एक important lower down the order batsman है, जहां पर ये इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशंस करता है। इसने चेन्नई के लिए अच्छी बल्लेबाजी करी है, lower down the order batting को संभाला है और भारतीय टीम के लिए भी इन्होंने अच्छी बैटिंग की थी। जब ये साउथ अफ्रीका इंडिया की टीम गई थी, वहां पर लोअर डाउन द ऑर्डर एक अच्छी इन्होंने बैटिंग स्पिरिट दिखाई थी और गेम्स को फिनिश किया था भारतीय टीम के लिए। भले ही उस मैचेस में हमें जीत नहीं मिली थी, लेकिन एक हमें अच्छा बैटिंग ऑलराउंड बॉलिंग ऑलराउंडर मिला था, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर हमें इस खिलाड़ी के रूप में मिल गया। अब हम चाहेंगे कि ये जल्द ही खिलाड़ी दोबारा से भारतीय टीम की जर्सी में उतरे और दोबारा से नई गेंद से वो विकेट चटकाने का सिलसिला शुरू करे। ASIA CUP के लिए अवेलेबल होगा या नहीं होगा, ये एक दिलचस्प बात होगी इस खिलाड़ी की। अगर ये खिलाड़ी फिट होकर ASIA CUP में हमारी टीम में आता है तो एक हमारे पास एक एक बैटिंग और एक प्लस एक नया चार ओवर के अपने स्पेल में नई गेंद से लहराने वाला एक हमें एक गेंदबाज के रूप में हमें आ, मिल सकता है। तो देखना होगा कि कब तक ये खिलाड़ी मैदान पर उतरेगा और कब दोबारा से भारतीय टीम को मैच जिताने में एक अहम भूमिका निभाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप India News Sports के पेज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।